Hello friends, welcome back to my channel Lata's garden and vlog. तो फ्रेंड्स, ये है मेरे गार्डन का क्रिसमस ट्री। देखिए कितना बड़ा हो गया है और ये मेरा क्रिसमस ट्री आठ साल पुराना है फ्रेंड्स। तो ये आज मेरे गार्डन से जाने वाला है और क्रिसमस ट्री बहुत ही लक्की प्लांट है फ्रेंड्स, बहुत ही शुभ माना जाता है। इस प्लांट को आप अपने आंगन में, गार्डन में ज़रूर लगाइए क्योंकि बहुत ही शुभ पौधा माना गया है इसे। तो मैं भी इसे लगाई थी और जब से मैं इस घर में आई थी तब से मैं इस प्लांट को ला के लगाई थी और बहुत ही ज़्यादा इसकी देखभाल कर रही थी, केयर कर रही थी। तभी देखिए मेरा प्लांट इतना हेल्दी है और काफ़ी बड़ा भी हो गया है और इतने दिन तक है, आठ साल से है ये प्लांट मेरे घर। तो फाइनली अब ये प्लांट कहीं दूसरी जगह जा रहा है फ्रेंड्स। तो इस आज इसे गमले से निकालना होगा। और ये देखिए नीचे क्यारी में भी नहीं है, ये गमले में लगा है फ्रेंड्स और छोटे से गमले में। और ये मेरा दूसरा गमला है। पहले एक बहुत बड़ा गमला सीमेंट का ये तोड़ दिया है, इसकी रूट्स इतनी फैल गई थी कि सीमेंट का जो गमला था वो टूट गया था, तो मैं इसमें रिपोर्ट की थी इसको। लेकिन अब मैं वहाँ बाहर ले जाके दूसरी जगह ले जाके इसको नीचे ज़मीन में लगाऊंगी तो इसकी ग्रोथ और ज़्यादा अच्छी और इसकी हाइट भी बढ़ेगी। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं ये क्रिसमस ट्री आज मेरे गार्डन से जा रहा है, तो मुझे बहुत ही दुख हो रहा है क्योंकि मैं जब से ये क्रिसमस ट्री लाई हूँ तब से इसकी देखभाल कर रही हूँ। एक बच्चे की तरह हम देखभाल करते हैं पेड़ पौधों की। तो ये आज इस गार्डन से जा रहा है तो दुख तो होगा ना फ्रेंड्स, लेकिन कोई बात नहीं, आज मैं इसकी cutting लगा के देखूँगी और देखते हैं फिर ये सक्सेस होता है कि नहीं, क्योंकि मैं पहली बार लगाऊंगी। और फ्रेंड्स इसकी ज़्यादा केयर करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, ये बहुत ही हार्डी प्लांट है फ्रेंड्स और बहुत ही कम केयर में बहुत ही आसानी से चल जाता है फ्रेंड्स। इसे बहुत ज़्यादा केयर करने की ज़रूरत नहीं है, बस इसे एकदम डायरेक्ट सनलाइट नहीं पड़नी चाहिए और इसे हल्की धूप मिलनी चाहिए, जहाँ पर छन के धूप आती है वहाँ पर रखें। और दूसरी चीज़, इसमें ओवर वाटरिंग ना हो फ्रेंड्स, और मिट्टी वेल ड्रेन ही रखें ताकि पानी निकलता रहे। तो ये सब छोटी छोटी बातें हैं जो इसके लिए ध्यान रखना है। और ये देखिए फ्रेंड्स, गमले से मैं निकाल दी और देखिए रूट्स कितने बाउंड हो गए हैं इसमें पूरे, और कुछ ही दिनों में वो गमला भी वो टूटने वाला था, तो देख सकते हैं। और गर्मी में थोड़ा सा देखिए इसकी पत्तियाँ सूखने लग गई थी और जब बारिश हुआ तो फिर इसमें और बाहर आई है फ्रेंड्स, देख सकते हैं। ये देखिए, तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये निकल गया गमले से। अब ये जा रहा है मेरे घर से।
मेरे मायके की बाड़ी में लगेगा। तो चलिए फ्रेंड्स, वहाँ मिलेंगे। और देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं थोड़ा सा उसकी cutting लगा रही हूँ, उसको मैं दिखा रही हूँ। तो ये मैं पहली बार लगा रही हूँ, ये मुझे भी नहीं पता क्योंकि मैं भी यूट्यूब में ही देखी हूँ कि इसकी cutting भी लग जाती है। तो मैं भी वैसी ट्राई कर रही हूँ। तो देख सकते हैं, ऐसी इसकी एक टहनी ले लेनी है और उसको ऐसे मिट्टी में लगा देना है। आप चाहे तो इसमें फंगिसाइड का वो लगा सकते हैं या फिर एलोवेरा की जेल लगा सकते हैं, जहाँ पर से वहाँ पर cutting किए। और फ्रेंड्स, आप लोग टाइटल देख के तो समझ ही गए होंगे कि ये पेड़ मेरे गार्डन से जा रहा है, लेकिन फाइनली कहाँ जा रहा है तो ये यही मैं बता रही हूँ कि ये मेरे मायके की बाड़ी में लगेगा और वहाँ नीचे ज़मीन में लगेगा फ्रेंड्स। तो इसकी ग्रोथ और अच्छी होगी और इसकी हाइट भी बढ़ेगी और वहाँ उसको अच्छे से बढ़ने के लिए नीचे बहुत जगह भी मिलेगी फ्रेंड्स फैलने के लिए। तो देखिए मैं इस तरह से इसकी cutting लगा दी हूँ फ्रेंड्स। अब देखते हैं इसकी अपडेट मैं बताऊंगी कि इसमें रूट्स निकले हैं कि नहीं।
इसको भी cutting से लगाती हूँ।
तो देखिए फाइनली ये मेरा क्रिसमस ट्री अब चला गया है और देखते हैं ये कहाँ पे लगा है। चलिए ये देखिए, ये मैं आ गई मेरे मायके की बाड़ी और यहाँ पे इसको लगाएंगे। और ये जिमी कांदा का पूरा यहाँ जंगल है फ्रेंड्स, देख सकते हैं यहाँ पे लग गया क्रिसमस ट्री और यहाँ पे इसकी ग्रोथ और अच्छी होगी फ्रेंड्स। तो ये देखिए अभी बाड़ी की हरियाली देख सकते हैं, चारों तरफ हरियाली ही हरियाली है, देख सकते हैं। वो नीम का पेड़ है जिसमें गिलोय की पूरी बेल उसको लपेटे हुए हैं फ्रेंड्स, देख सकते हैं। वो नीम की पत्तियां भी नहीं दिख रही हैं। और यहाँ देखिए जिमी कांदा पूरे किनारे किनारे में लगा हुआ है। तो फ्रेंड्स ये वीडियो कैसे लगी प्लीज़ कमेंट करके कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।